ये BJP की सरकार थी तो गुर्जर मारे गए और जहाँ जहाँ CONGRESS की सरकार होती है S C S T OBC minority के लोग मारे जाते हैं।
उसको आप संवैधानिक दायरे में लाइए, रिजर्व कैटेगरी को रिजर्वेशन का जो हक मिला हुआ है उसको उसी तरीके से उनको उपलब्ध करवाइए। पहली बात तो हम ये मानने को तैयार नहीं है कि रिजर्व कैटेगरी में पढ़े लिखे योग्य युवा नहीं, नक्सल के नाम पे डराया जाए और वो अपने संवैधानिक अधिकारों को मांगना बंद कर दे। BJP और CONGRESS मिलके उसमें नक्सल का तड़का लगाना चाह रहे हैं आने वाले इलेक्शनों के संदर्भ में। तो पहली बात तो मीणा और भील अलग अलग है नहीं। अगर भील मीणा है तो मीणा भील है।
ये ये फैलाया जा रहा है, अफवाह फैलाया जा रहा है।
यस, ये मिसकम्युनिकेशन ये फैला के और BJP और CONGRESS लोगों को बांटो और राज करो की नीति के तहत ये काम किया गया है।
बहुजन समाज मतलब S C S T O B C minority के लोग लगातार जागरूक हो रहे हैं और उस समाज का जो पढ़ा लिखा तबका है, जो चाहता तो शानदार करियर बना सकता है और शानदार करियर है भी, लेकिन उसके बाद भी जब वो पढ़ लिख गया है तो वो जयपाल मुंडा हो, फुले पेरियार अंबेडकर हो, बिरसा मुंडा हो, तमाम वो बहुजन आए महापुरुषों के आंदोलन को आगे बढ़ा रहा है। ऐसी शख्सियत है मेरे साथ। मैं इस समय जयपुर में हूँ और मेरे साथ है RAJSTHAN_DEMOCRETIC_FRONT PARTY के संस्थापक डॉक्टर GAJENDRA SINGH HIDA हमारे साथ हैं और ये लगातार राजस्थान में जो ट्राइबल की स्थिति है, जो शेड्यूल कास्ट की स्थिति है, उसका कोई एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं था। मैं फिर कह रहा हूँ बार बार, जहाँ जहाँ लंबे समय से CONGRESS BJP BJP CONGRESS रही है, वहाँ S C S T O B C minority की बहुत हालत ख़राब है। जहाँ जहाँ रीजनल फोर्सेस खड़ी हुई है, वहाँ वहाँ बहुजनों की ताकत सुधरी है। जैसे बीएसपी जहाँ है वहाँ बहुजनों की ताकत सुधरी है, जेडीयू, आरजेडी, जेएमएम। तो वही काम अब हीदा साहब जो है वो राजस्थान में कर रहे हैं। कितनी आबादी होगी यहाँ बहुजनों की हीदा साहब?
बहुजनों की राजस्थान में अच्छी खासी आबादी है। बहुजन यूँ कहिए कि सत्तर प्रतिशत आबादी बहुजनों की है।
हाँ, ट्राइबल कितने हैं उसमें?
जी। बाइफर्केट करके ट्राइबल जो है पच्चीस से तीस परसेंट ट्राइबल और उसके बाद में एससी कम्युनिटी है और फिर ओबीसी कम्युनिटी है।
यहाँ सुने ओबीसी को सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन आज भी नहीं
हाँ, बिल्कुल नहीं है उनके अधिकारों के साथ।
है स्टेट पैनल में।
हाँ, स्टेट पैनल में नहीं है। इसके, इसको लेके अभी काफ़ी हमने आवाज़ भी उठाई है। RAJSTHAN_DEMOCRETIC_FRONT PARTY ने अपने तरफ से ज्ञापन भी दिया है। उसको लेके हमने सत्याग्रह में भी ये मांग उठाई है, जिसमें कि हमको, हमने सीएमओ में हमारी मीटिंग हुई, उसमें हमने ये बात प्रखरता से रखी कि ओबीसी को उसका अधिकार सत्ताईस परसेंट वाला इम्प्लीमेंटेशन करना चाहिए गवर्नमेंट को।
लंबे समय से यहाँ ashokgehlot CONGRESS के मुख्यमंत्री बनते आए हैं और वो ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं। खैर BJP तो सवर्ण मुख्यमंत्री बनाते, उसके बाद भी ये दिक्कत है।
हाँ, ये बड़ी सोचने की और चिंतनीय भी है, सोचने की बात भी है और चिंतनीय बात भी है, क्योंकि आ, हमारे सुनने में आया है कि जो ओबीसी के जो 27 परसेंट के इम्प्लीमेंटेशन को लेके जो मीटिंग रखी गई, उसके मिनट्स में भी ये चीज़ से बाहर करने के लिए गहलोत साहब ने कहा, ऐसा हमने सुनने में आया।
हम्म।
और उसी के बाद में जो है काफ़ी हल्ला भी मचा और ओबीसी समाज में उसका आक्रोश भी है राजस्थान में।
हम्म।
उसको देखते हुए RAJSTHAN_DEMOCRETIC_FRONT PARTY ने सत्याग्रह के मुख्य मुद्दों में अधीनस्थ सेवा शर्तें संशोधन नियम 2020, विद्या संबल योजना में रिजर्वेशन लागू करने के लिए, और तीसरा मुद्दा ये ओबीसी से संबंधित था उसमें।
क्या लग रहा है आज भी यहाँ यहाँ भील कम्युनिटी, भील और मीना दो ट्राइबल कम्युनिटी में ताकतवर कम्युनिटी हैं। जातिवाद यहाँ चरम पर, अभी इंद्र मेघवाल की घटना हम लोग भूले नहीं हैं। जहाँ मतलब गढ़ है ये, जहाँ जहाँ BJP CONGRESS होती है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये जातिवादियों का एकदम गढ़ है। इसको लेकर कितनी चेतना फैल रही है डॉक्टर साहब?
चेतना की, जैसा कि मैं आपने आपको बता दूं कि जैसे आपने संबोधित किया कि भील और मीना, तो मैं इसी को थोड़ा अवेयर करना चाहता हूं कि जिसको ये लोग भील बोलते हैं उनका कास्ट सर्टिफिकेट आप जाके देखेंगे तो वो मीना है। कहा जा रहा है भील, जो ट्राइब में ग्रासिया, गोगरा, रोत, ये जो सरनेम वो यूज कर रहे हैं वो उनके गोत्र हैं और उनका कास्ट सर्टिफिकेट बना है मीना का। तो पहली बात तो मीना और भील अलग अलग है नहीं। अगर भील मीना है तो मीना भील है।
ये ये फैलाया जा रहा है, अफवाह फैलाया जा रहा है।
यस, ये मिसकम्युनिकेशन ये फैला के और BJP और CONGRESS लोगों को बांटो और राज करो की नीति के तहत ये काम किया गया है। पर अब लोगों में ये लोगों को पता लग रहा है क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, युवा पढ़ा लिखा है, समझ रहा है चीज़ों को, अपने संवैधानिक अधिकारों को समझ रहा है, तो उनको ये जागृति मिल रही है कि हम एक हैं, हमको अलग किया जा रहा है।
अच्छा, यहाँ यहाँ जाट और गुर्जर दो ओबीसी कम्युनिटी में दोनों आते हैं, उसके बाद भी वो अपने संवैधानिक अधिकारियों के लिए बहुत सचेत नहीं है और कास्ट एट्रोसिटी में जेल भी जा रहे हैं।
जी जी हाँ, काफ़ी जो ये कहा जा सकता है कि वो काफ़ी हद तक अपने अधिकारों को लेके जागृत नहीं है। जो गुर्जर कम्युनिटी है वो फिर भी अभी हमारे यहाँ पे आंदोलनरत आंदोलनरत रही और उसमें काफ़ी लोग शहीद भी हुए उस आंदोलन बैंसला साहब, तो बैंसला साहब ने जो यहाँ पे जागृति फैलाई, तो गुर्जर समाज में तो उसको लेके जागृति आई है, वो अवेयर हुए हैं।
हाँ, जो बैंसला साहब थे उन्होंने काम किया था। हाँ,
तो और धीरे धीरे अब ओबीसी समाज के युवा भी जुड़ रहे हैं हमसे और इस मुहिम का हिस्सा बन रहे हैं।
बेनीवाल जी का कोई इम्पैक्ट दिख रहा है, क्योंकि वो जाट कम्युनिटी से आते हैं और वो भी S C S T O B C के हकों के लिए जागरूक तो लगते हैं, किसानों के अधिकारों के लिए।
बेनीवाल जी का अच्छा प्रयास है और आ, हमारा और बेनीवाल जी का एक ही दिशा में हम प्रयासरत हैं, तो वो भी S T S C O B C को लेके कार्यरत हैं और हम भी S T S C O B C minority महिला।
ये एक बता रहे थे कि यहाँ लगातार नक्सली कनेक्शन जोड़ने की कोशिश हो रही है और उसमें खासकर ट्राइबल युवाओं को फंसाया जा रहा है।
जी जी। नक्सल नक्सल मैं ये कहना चाहता हूँ कि नक्सल को मैं पहले तो ये बता दूँ कि नक्सल BJP और CONGRESS मिलके उसमें नक्सल का तड़का लगाना चाह रहे हैं आने वाले इलेक्शनों के संदर्भ में, और उसको सीढ़ी बना के जो योग्य ट्राइबल बेल्ट में आने वाले युवा हैं, जो आवाज़ उठाते हैं, सोशल वर्कर हैं, उनको परेशान करने के लिए सीढ़ी या ये तरीका निकाला है BJP CONGRESS ने कि उनको नक्सल के नाम पे डराया जाए और वो अपने संवैधानिक अधिकारों को मांगना बंद कर दें।
हम्म।
पर अब ये संभव नहीं है। इसको नक्सल को लेके जो दो व्यक्ति उसमें पकड़ने में आए हैं, उन दोनों के साथ में हुआ तो अत्याचार ही है, सरकार ने किया है, उनकी ज़मीन अवाप्त की रेलवे ने, केंद्र सरकार का मामला है, तो अवाप्त करने के बाद में उनको जो मुआवजा मिलना चाहिए था वो नहीं मिला और उससे फ्रस्ट्रेट होकर उन्होंने वो ब्लास्ट किया, दो व्यक्तियों ने किया। तो उसके लिए पहले तो पूरी कम्युनिटी को बदनाम करना गलत है। दूसरा, इसमें अगर सरकार वास्तव में ही कार्रवाई करती है तो जो 25 सालों में जो जो जिम्मेदार अधिकारी थे जिन्होंने उसको मुआवजा नहीं दिया, वो लोग
पच्चीस साल से वो दोनों जो जो ब्लास्ट के आरोपी पकड़े गए उनको मुआवजा तक नहीं मिला, इसलिए गुस्से में थे वो।
जी जी, उन्हीं की ज़मीन पे वो ट्रैक बिछाया गया है, वो ज़मीन उनसे ली।
ये ये पूरे देश में होता है, बाकी लोग जेल में मसाज करवा सकते हैं।
जी
इस देश के S C S T O B C के अभी ग्रेटर नोएडा में भी इसी तरह का, देश भर में किसान जातियाँ हों, शोषित वंचित समाज के हों, उनको मुआवजा नहीं मिलता है। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, हिमाचल में और उत्तराखंड में खनन नहीं होता है, माइनिंग नहीं होती है, क्योंकि वहाँ सवर्ण समाज के लोग पहाड़ों में हैं। वही जहाँ जहाँ ट्राइबल हैं, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में, झारखंड में, उड़ीसा में, वहाँ खनन होता है। ये सिस्टम कैसे काम करता है और सिस्टम में बैठे हुए लोगों की वजह से बहुजन समाज के लोग जो सिस्टम में आने की कोशिश करते हैं उसको इसी तरह से डिरेल किया जाता है। तो वो मुआवजा ही नहीं मिला था उनको।
जी, मुआवजा नहीं मिला है। मुआवजा तो अभी गहलोत सरकार का करंट अफेयर है। 2020 में कांकरी डूंगरी का एक जो है कांकरी डूंगरी आंदोलन हुआ। इस कांकरी डूंगरी आंदोलन में आदिवासी युवा एक टीचर्स की भर्ती वैकेंसी को लेके अपने रिजर्वेशन की अधिकारों को लेके आंदोलन रखते, शांतिपूर्वक वो आंदोलन था। लेकिन उस आंदोलन में BJP CONGRESS के असामाजिक तत्व उसके अंदर घुसे और उस आंदोलन को उग्र किया उन्होंने, और उसको सीढ़ी बना के उसको डिस्टर्ब किया आंदोलन को। उसको डिस्टर्ब करने के पश्चात सरकार ने उन युवाओं की बात सुनने के लिए किसी प्रतिनिधि को नहीं भेजा, ना कोई मंत्री गया, ना कोई अधिकारी गया। कलेक्टर तो वहाँ पे जा सकते थे, लेकिन नहीं, वो एक शांतिपूर्वक आंदोलन को डील करने के लिए दो आईपीएस अधिकारियों को जिम्मेदारी दी गई। क्या पुलिस का काम आंदोलनकारियों से बात करने का है या व्यवस्था का है? तो और उन्होंने किस प्रकार से उसका जो है हल ढूंढा, आंदोलन समाप्त।
गहलोत जी से नाराजगी बढ़ रही है।
नहीं, नाराज़गी बढ़ रही है जो तो बढ़ेगी, लेकिन आप ये देखिए ना कि ये नाराज़गी का एक कारण तो है ही है कि जो लोग अत्याचार कर रहे हैं उनको आप राष्ट्रपति पदक के लिए रिकमेंड कर रहे हैं। जिन लोगों ने दो आदिवासी युवकों की हत्या की, मैं हत्या का वर्ड यूज कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि जो लाइबल ब्यूरोक्रेट है, लाइबल जो भी अफसर है, अधिकारी है, उनके आदेश पे वो गोलियां चली, उन गोलियों से दो आदिवासी युवक मारे गए। जब वो दो युवक जिनकी डेथ हुई, उनके परिवार को आज तक ना मुआवजा है।
सोचिए, BJP की सरकार थी तो गुर्जर मारे गए और जहाँ जहाँ CONGRESS की सरकार होती है S C S T O B C minority के लोग मारे जाते हैं। सर, आप अपना परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम अशोक कुमार मीणा, RDF महासचिव।
तो सर, क्या लग रहा है, मीना समुदाय तो बहुत ताकतवर माना जाता है राजस्थान में, लेकिन मुख्यमंत्री नहीं बन पा रहे हैं लोग, हैं?
हमारे समाज के सर अभी इतने जागरूक नहीं है, अभी युवा लोग जागृत हो रहे हैं और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम उनको भी मिलने जुलने की तैयारी कर रहे हैं।
जबकि संसाधन तो है मीना समाज के पास।
हाँ, संसाधन सबके पास है, लेकिन वो उसको यूज़ करना नहीं जानते अभी।
हम्म।
अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, देखते हैं आगे क्या होता है।
हम्म, कैसे जोड़ेंगे आप लोग ये जो और बता रहे थे <clears throat> यहाँ रिजर्वेशन जो है उसको जनरल में डाल दिया जाता है बैक बैकलॉग के नाम पर।
जी, रिजर्वेशन के साथ में राजस्थान में बहुत बड़ा खिलवाड़ चल चल रहा है। संवैधानिक अधिकार को जो ब्यूरोक्रेसी है वो एक अल्टरनेटिव रास्ता निकाल के समाप्त कर रही है। तो नियम 2020 मॉडिफिकेशन जो गहलोत सरकार का ही किया हुआ है, इसके अंतर्गत अगर कोई रिजर्व कैटेगरी की वैकेंसी बैक टू बैक तीन साल तक खाली चली जाती है तो चौथे टाइम उसको जनरल से भर दिया जाएगा। तो पहली बात तो हम ये मानने को तैयार नहीं है कि रिजर्व कैटेगरी में पढ़े लिखे योग्य युवा नहीं। दूसरी बात, जब सिलेक्शन कमेटी में ऐसे विचारधारा के जनरल कैटेगरी के लोग बैठेंगे जो कि मानसिक तौर पे S T S C O B C minority को सेलेक्ट करने के लिए ही नहीं बैठते हैं, तो उनको योग्य युवा कभी मिल नहीं सकता। तो इस प्रकार जब उनको योग्य युवा नहीं मिलेगा तो तीन बार उसको खाली रख के और जनरल से भरने की एक साजिश मात्र है। इसलिए हमने गहलोत सरकार से मांग की है कि इस संशोधन को तत्काल पूर्ववत किया जाए। पहले ये था कि जब तक भी ये वैकेंसी रिजर्व कैटेगरी की नहीं भरी जाएगी तो उसको रिजर्व खाली रखा जाएगा और जब सूटेबल।
ये सब राहुल <clears throat> प्रियंका के मुख्यमंत्री कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये उनके मुख्यमंत्री ही कर रहे हैं और उनके कार्यकाल में ये हो रहा है। और इसके अलावा जो दूसरा तरीका रिजर्वेशन को समाप्त करने का कि कॉन्ट्रेक्चुअल कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट करना। अभी अभी विद्या संबल की एक पोस्ट निकाली गवर्नमेंट ने, दस हज़ार वैकेंसियाँ, जिसमें कॉन्ट्रैक्ट पे टीचर्स को लेना था। उस वैकेंसी को सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड निकाल दिया गया, उसमें कोई रिजर्वेशन का प्रावधान नहीं रखा गया। RDF के विरोध के फलस्वरूप उसको स्थगित कर दिया गया वैकेंसी को। तो हम गहलोत साहब से पहले भी अपील की है, अभी भी अपील कर रहे हैं आपके माध्यम से कि हमारा उद्देश्य किसी वैकेंसी को रोकना नहीं है, उसको आप संवैधानिक दायरे में लाइए, रिजर्व कैटेगरी को रिजर्वेशन का जो हक मिला हुआ है उसको उसी तरीके से उनको उपलब्ध करवाइए।
तो सोचिए, BJP हो या CONGRESS हो, जब तक आप बोलेंगे नहीं आपका अधिकार नहीं मिलेगा। और नेशनल दस्तक की यही कोशिश है कि देश भर का जो बहुजन समाज है, S C S T O B C minority के जो लोग हैं, जो अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं, उनसे आपको रूबरू कराया जाए। आज जयपुर में इसी कड़ी में हमारे साथ थे हीदा साहब, और मैं फिर कह रहा हूँ, ऐसे तमाम लोगों को आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से आपको मजबूत करना पड़ेगा जो बहुजन समाज की लड़ाई लड़ रहे हैं। दल कोई भी हो, धर्म कोई भी हो, लेकिन कम से कम अपने संवैधानिक अधिकार के लिए तो एकजुट होइए। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए। Camera person ASHISH के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Jaipur. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।